Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So UGC NET Paper 1 में आज हम People Development and Environment unit के बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आए हैं। हर एक क्वेश्चन अपकमिंग एग्जाम में एज इट इज पूछा जा सकता है, इसलिए ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि आपके सारे कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर हो। इसलिए स्टूडेंट्स हर एक क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ मैं आपको हमेशा की तरह इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन भी देने वाली हूँ, ताकि सब स्टूडेंट्स इजीली अच्छा स्कोर कर सकें। सो इसी के साथ फिर सेशन को शुरू करते हैं। Which of the following sustainable development goals pertains to climate action? So बहुत आसान क्वेश्चन है। इसमें कहा है कि सतत विकास के लक्ष्य में जलवायु कार्रवाई से संबंधित कौन से गोल के अंदर बात की गई है। तो देखिए स्टूडेंट्स, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में हमारे पास टोटल 17 गोल्स के बारे में बात की गई है। ओके, जिसमें सबसे पहले एसडीजी 11 हम देखते हैं। एसडीजी 11 बात करता है सस्टेनेबल सिटीज एंड कम्युनिटीज के बारे में, मतलब कि संवहनीय शहर और समुदाय। यहाँ पर हमसे क्लाइमेट एक्शन पूछा है तो ये वाला ऑप्शन गलत हो गया। एसडीजी 12 बात करता है संवहनीय उपभोग और उत्पादन के बारे में, मतलब कि रिस्पॉन्सिबल कंजप्शन एंड प्रोडक्शन के बारे में, तो ये वाला ऑप्शन भी गलत है। एसडीजी 13 के अंदर क्या बात की गई है? इसके अंदर बात की गई है क्लाइमेट एक्शन यानी कि जलवायु कार्रवाई से संबंधित, तो ये वाला ऑप्शन आपका ऑप्शन 3 बिल्कुल सही है। एंड एसडीजी 14 भी देख लेते हैं, ये बात करता है लाइफ बिलो वाटर की, मतलब जलीय जीवों की सुरक्षा, जैसे मछली इत्यादि हैं, इन सब की कैसे सुरक्षा करनी है, क्या-क्या रूल्स होने चाहिए, क्या-क्या हमें चीजें ध्यान रखनी चाहिए, इन सब के बारे में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 14 के अंदर बात की गई है। तो ये क्वेश्चन में सही आंसर है ऑप्शन नंबर 3। आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन भी मैं लेकर आई हूँ। ये गोल्स आपको याद रखने हैं, जैसे गोल 1 है नो पॉवर्टी, हिंदी में भी देख सकते हो शून्य गरीबी। इनको याद रखने के लिए एक ट्रिक होती है जिसपे मैं एक शॉर्ट वीडियो ऑलरेडी लेकर आई हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको जरूर देख लेना। अब एक होमवर्क क्वेश्चन देती हूँ। ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो है ना स्टूडेंट्स, देखिए इनको 2015 में शुरू किया गया था, ठीक है, इनको 2015 में डिसाइड किया गया था कि इसके ऊपर काम करना है, लेकिन ये जितने भी गोल्स हैं इनको हमें अचीव करना है कौन से ईयर तक, तो 2015 से शुरू हुआ था, अचीव करने के लिए कौन सा टारगेट ईयर इन्होंने डिसाइड किया था, ये मुझे आप कमेंट करके बताइए। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ने से पहले बताना चाहती हूँ कि Paper 1 प्रिपरेशन करिए अच्छे से, बहुत इंपॉर्टेंट है एंड इसके लिए complete course मैं लेकर आई हूँ, जहां पर मैं आपको प्रॉपर गाइडेंस के साथ एग्जामिनेशन के लेवल और पैटर्न के हिसाब से पढ़ाऊंगी। यहाँ पर स्टूडेंट्स आपको डेली 3 लाइव लेक्चर्स के साथ हम एग्जाम से पहले पूरा सिलेबस कवर करने की श्योरिटी देते हैं।
प्रैक्टिस के लिए एमसीक्यूज एंड पीवाईक्यूज तो आपको मिलेंगे ही, साथ ही हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में मॉक टेस्ट भी अवेलेबल है एंड सबसे जरूरी है ये 5000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक। ये क्वेश्चन बैंक की खास बात यह है कि इसको यूनिट वाइज अरेंज किया गया है, इससे अच्छी तैयारी आपकी हो ही नहीं सकती। इन क्वेश्चंस को अगर आप अच्छे से एग्जाम से पहले एक दो बार पढ़ लेते हो तो आप लोगों को एग्जाम qualify करने से कोई भी नहीं रोक सकता। तो स्टूडेंट्स, आप सभी न्यू बैच हमारा 20 मई से स्टार्ट हो रहा है, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए। गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करके इसकी पूरी इंफॉर्मेशन ले सकते हो एंड फ्री वीडियोस को देखना बिल्कुल भी मत भूलना, जो आपको Global Online App पे मिलती है। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में लिखिए कोर्स का नाम, कंटेंट पर जाओगे, English Hindi bilingual separate courses हैं, लाइव लेक्चर्स यहाँ पर है एंड कोई भी डाउट्स हैं तो डायरेक्टली इन नंबर्स पर आप कांटेक्ट कर लीजिए। National Disaster Management Authority works under the aegis of what? So राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर काम करता है, ये आप लोगों से पूछा है। Ministry of Earth Science, Ministry of Home Affairs, Ministry of Environmental Forest and Climate Action यानी कि पर, पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, और चौथा ऑप्शन है Department of Space, Indian Space Organisation, ISRO जिसको कहते हैं। So disaster management is always related to Ministry of Home Affairs यानी कि गृह मंत्रालय के अंदर ये आता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन मैं आगे आपके साथ लेकर आऊंगी। What is the correct sequence of concentration of various components of producer gas? Okay, so यहाँ पर उत्पादक गैस के बारे में बात की गई है एंड इसके विभिन्न घटक कौन-कौन से हैं उनको हमें सही क्रम में अरेंज करना है। सेम क्वेश्चन एग्जाम में ऐसे पूछा जा सकता है कि बताइए प्रोड्यूसर गैस के घटक कौन-कौन से हैं। तो पहले तो आपको ये बताना चाहिए C H four, C H four ऐसे रहेगा, सी ओ टू ऐसे रहेगा और एन टू ऐसे नीचे रह, रहता है ये, ठीक है। बेसिक्स है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखना। सो अरेंज अगर हम इनको करते हैं तो सबसे पहले सी ओ आता है, ठीक है। सो ये देखो यहीं से आपको आंसर मिल जाता, राइट। सो सबसे पहले वी हैव सी ओ। नहीं स्टूडेंट्स, ये था थोड़ा सा प्रॉब्लम है इस क्वेश्चन में, एक्चुअली सी ओ से हम स्टार्ट नहीं करते हैं, ठीक है। इसको हम अरेंज करेंगे, सबसे पहले आएगा हमारे पास एन टू, ठीक है। एन टू नाइट्रोजन गैस होती है, इसका जो परसेंटेज है वो 50 से लेकर के 55% तक है, ठीक है। तो सबसे पहले डी ऑप्शन आ जाएगा, इसको हम एलिमिनेट कर देते हैं। डी ऑप्शन सबसे पहले आएगा, उसके बाद यहाँ पर देखते हैं हम सी है, दैट इज सी ओ, ठीक है। सी ओ आ जाता है आपके पास carbon carbon monoxide, that is 22% से लेकर के 30% तक की इसकी रेंज रहती है। नोट करना, एग्जाम में जरूर आता है। ओके, इसके बाद आता है हमारे पास option number B, that is CO2, और उसके बाद आता है सी एच फोर, ठीक है। सो ये है सही सीक्वेंस, इसको नोट जरूर कर लेना।
So students, आप सबको हेल्प करने के लिए एक फ्री टेलीग्राम ग्रुप मैं लेकर आई हूँ। इस ग्रुप में मैं रेगुलर बेसिस पे Paper 1 के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स, इंपॉर्टेंट MCQs डिस्कस करती रहती हूँ। साथ ही आप लोगों के भी डाउट्स हैं तो आप इस डिस्कशन ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। ये सबके लिए बिल्कुल ओपन है। कोई भी सवाल है इस टेलीग्राम पे आप मुझसे पूछ सकते हैं। कोई भी अपडेट्स रहते हैं पेपर से रिलेटेड वो भी हम यहाँ पर रेगुलर बेसिस पे शेयर करते रहते हैं। Disaster management plan was launched by Ministry of Human Affairs in. So देखिए, हमने डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान के बारे में पढ़ा, ये होम अफेयर्स के अंदर आता है। सेम क्वेश्चन था, कौन से ईयर में है ये पूछा गया है। सो ये 2016 में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर लॉन्च किया गया है, ठीक है। एंड सेंदाई फ्रेमवर्क के बारे में भी हमने बात की थी, जो कि 2015 से 2030 का टारगेट लेकर के चला है, ये भी इसी के अंदर आता है। Environmental problems associated with soils are, मिट्टी से जुड़ी हुई जो पर्यावरणीय समस्याएं होती हैं वो किन किन चीजों से रिलेटेड है, ये इस सवाल में पूछा गया है। ओके, सो देखिए, सबसे पहले न्यूट्रिएंट लीचिंग, पोषक तत्व निक्षालन, ये भी बिल्कुल सही है। मेटल कंटेमिनेशन, ये वाला ऑप्शन सही होगा। और उसके बाद आता है आपके पास सैलिनिटी एंड अल्कैलिनिटी, लवणता और क्षारीयता, ठीक है। तो ये ये तीनों चीजें, ये तीनों टर्म्स आपके सॉइल से रिलेटेड हैं। एग्जाम में सेम क्वेश्चन को थोड़ा घुमा फिरा कर बहुत बार पूछा गया है। ओजोन डिप्लीशन आपकी मिट्टी से जुड़ी हुई नहीं है, ठीक है। फाइन एरोसोल्स ये भी आपकी मिट्टी से जुड़े हुए नहीं है, ये एयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है। ओके, सो एबीसी होगा सही आंसर। स्टेटमेंट 1 बोलती है global warming could lead to increased release of greenhouse gas methane. Okay, so ये बोल रहे हैं कि ग्लोबल वार्मिंग से ग्रीन हाउस गैस मीथेन का उत्सर्जन जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ सकता है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। ओके, स्टेटमेंट 2 बोल रही है there is large amount of methane currently frozen in the permafrost in the far northern region in the world. तो देखो बहुत सिंपल स्टेटमेंट है, ये बोल रहा है कि आजकल के समय में दुनिया के सुदूर उत्तरी क्षेत्रों में परमाफ्रॉस्ट में बड़ी मात्रा में मीथेन जमी हुई है। ये वाली स्टेटमेंट जो है ना, ये कम से कम 4 से 5 बार तो 2023 के क्वेश्चंस में ही देखने को मिली थी। तो ये वाली स्टेटमेंट बिल्कुल बिल्कुल सही है, ठीक है। तो both the statements are absolutely true. Which of the following, which one among the following is not a unit of measurement of surface ozone? Surface ozone को मेजर करने के लिए कौन सी यूनिट नहीं होती है? माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब ये होती है, नैनोग्राम पर मीटर क्यूब ये भी होती है, पार्ट्स पर मिलियन भी होती है, डेप्सन यूनिट नहीं यूज की जाती, तो इसलिए सही आंसर है option number 3। Next question we have is Which of the following statements are correct in the context of energy crops? ऊर्जा फसलों के संदर्भ में सही स्टेटमेंट आपको ढूंढनी है। They are fast growing plants, ये बोलता है कि ये बहुत जल्दी जल्दी ग्रो करते हैं, बिल्कुल सही, जल्दी ग्रो करते हैं ये, ठीक है। They require specific season to grow, इनमें कोई स्पेसिफिक सीजन की जरूरत नहीं होती, हर सीजन में ये ग्रो कर सकते हैं, ठीक है, तो इसलिए ये वाली स्टेटमेंट गलत है। They necessarily require fertile land to grow, इनको उगाने के लिए एक उपजाऊ भूमि होना बहुत जरूरी है, बिल्कुल गलत, बंजर भूमि में भी एनर्जी क्रॉप्स जो है वो ग्रो कर सकते हैं। They can be converted into gaseous and liquid fuel, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, very important statement is this. They generally have high calorific value, absolutely true. So A, D and C, A, D and E, ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं। एनर्जी क्रॉप की तीन स्टेटमेंट सही है। मल्टीपल ऑप्शंस की जगह मल्टीपल स्टेटमेंट्स या असर्शन रीजन करके ये क्वेश्चन बार-बार पूछे गए हैं। स्टेटमेंट वन बोलती है chronic toxicity toxicity caused due to hazardous waste is not difficult to determine. Okay, खतरनाक कचरे के कारण होने वाली दीर्घकालिक विषाक्तता का निर्धारण करना मुश्किल नहीं है। तो इसका निर्धारण करना बहुत मुश्किल होता है। इसमें बोला है नॉट डिफिकल्ट, जिसकी वजह से ये स्टेटमेंट गलत हो गई। Chronic effects may be seen immediately after the exposure, एकदम से ये दिख नहीं सकते, इनके इफेक्ट्स एकदम से नजर नहीं आते हैं, लेकिन इसमें बोल रहा है कि एकदम से नजर आते हैं, जिसलिए ये स्टेटमेंट भी गलत है। तो both the statements are incorrect. Assertion बोल रहा है जियोथर्मल एनर्जी यानी कि भूतापीय ऊर्जा is not a renewable source of energy, ठीक है, नवीकरणीय स्रोत नहीं है ये एनर्जी का। तो ये वाली स्टेटमेंट बिल्कुल बिल्कुल फॉल्स है, गलत है ये स्टेटमेंट। असर्शन बोलता है तो देखो गलत है, तो ऑप्शन वन और ऑप्शन टू तो पहले ही गलत हो गए, ऑप्शन थ्री भी गलत हो गया, तो ऑटोमेटिकली हमारे पास बाकी रह गया सिर्फ ऑप्शन फोर, ठीक है। इसको देख लेते हैं। The process for extracting and using geothermal power are more akin to those for centralized fossil fuels than the dispersed renewable supplies of the natural environment. यानी कि भूतापीय ऊर्जा जो होती है, जियोथर्मल एनर्जी जो होती है, उसको निकालने और उसको यूज करने की जो प्रोसेस है वो नेचुरल एनवायरनमेंट यानी कि प्राकृतिक पर्यावरण की बिखरी हुई नवीकरणीय आपूर्ति की तुलना में सेंट्रलाइज्ड यानी कि केंद्रीकृत जीवाश्म ईंधन के लिए अधिक समान है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल ही सही है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, Classical smog is formed when oxides of nitrogen combined with particulate matter, especially in summer seasons. ये क्वेश्चन आई थिंक हम लोगों ने पहले भी पढ़ा है। इसमें बोलता है कि क्लासिकल स्मॉग कैसे बनती है। ये बनती है व्हेन ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन को हम मिला देते हैं किसी भी पार्टिकुलेट मैटर से, कौन से सीजन में? समर सीजन में। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। Classical smog reduces atmospheric visibility to a greater extent. ठीक है, ये बोल रहा है कि जो जब भी क्लासिकल स्मॉग हमारे आसपास हमारे वातावरण में होती है तो विजिबिलिटी कम हो जाती है, हम बहुत दूर दूरी तक नहीं देख पाते हैं। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही बोल रही है। ओके, तो इसलिए सही आंसर है ऑप्शन नंबर फोर। देखिए स्टूडेंट्स, अगर आपको ये सेशंस मेरे पसंद आ रहे हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताते रहिए ताकि मैं बिल्कुल भी ना रुकूं, मोटिवेटेड रहूं और ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ आपके लिए लाती रहूं। तो अगर आप चाहते हो सीरीज कंटिन्यू रहे तो जरूर मुझे अपडेट देते रहिए रेगुलर बेसिस पे। So thank you so much for watching this video and I wish you all the very best.